प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज राष्ट्रीय युवा दिवस है और राष्ट्रीय युवा दिवस Swami Vivekanand जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। आज उनके जन्मदिन की जयंती है और 12 जनवरी अठारह ईस्वी को भारत के महान और विश्व में युवाओं के प्रेरणा स्रोत माने जाने वाले Swami Vivekanand जी का जन्म हुआ। दोस्तों, आपको यह भी बताते चलें कि भारत समेत विश्व के सभी हिस्सों में Swami Vivekanand जी के जन्मदिन को सेलिब्रेट किया जाता है और मनाया जाता है युवाओं द्वारा। तो आप सबको फिर से तहे दिल से Swami Vivekanand जी के जन्मदिन यानी राष्ट्रीय युवा दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बहुत सारी बधाइयाँ। दोस्तों, आज इनके बारे में कुछ हम विशेष जानकारी लेंगे, कुछ इनके मोटिवेशन पॉइंट है उसको हम लोग पढ़ेंगे और उस मोटिवेशन पॉइंट से हम लोग कुछ ऊर्जा प्राप्त करेंगे। उसके पहले हम आपको एक छोटी सी जानकारी दे देना चाहते हैं कि हम भारतीय हैं, हम भारतीय हैं और हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं। हम भारतीय हैं और हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, मगर हिंदू होने पर हम अभिमान करते हैं। Swami Vivekanand ये कहते हुए कभी नहीं शर्म किए कि हम हिंदू हैं और हिंदू धर्म को हम महान कहते हैं। विश्व में बहुत सारे ऐसे हिंदू हैं जो कि हिंदू धर्म में भी बुराइयां ढूंढते रहते हैं, जिसे छिद्रान्वेषण कहा जाता है। और हमारे यहाँ इसमें हम लोग उहेलना लिखते हैं। उहेलना आप जानते हैं, ब्रज में और अवध में उहेलना लिखा जाता है, यानी हम ईश्वर के ऊपर भी गलत के लिए कथन लिखते हैं। आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, इसके बारे में जानते होंगे। लेकिन आज हम लोग जो चर्चा करने वाले हैं, Swami Vivekanand कहते हैं हिंदू धर्म कोई धर्म नहीं है, हिंदू धर्म एक संस्कार है, एक सभ्यता है, एक संस्कृति है, एक परंपरा है। इसलिए आप गर्व से कहें कि हम हिंदू हैं। सभी भारतवासी को ये कहने में गर्व होना चाहिए कि हम हिंदू हैं और हम इस परंपरा, इस संस्कृति के साथ जीते हैं और इसके जीने की क्षमता रखते हैं। प्यारे मित्रों, आज हम इसके बारे में कुछ समझने का प्रयास करेंगे और उसके बाद यहाँ पे देखिए एक छोटी सी लाइन लिखी गई, लेकिन ये लाइन अपने आप में बहुत कुछ बयां करती है। कह रहा है हमें अप, हमें हमारे विचार ही बनाते हैं, हमें हमारे विचार ही बनाते हैं, इसलिए शब्दों पर नहीं सोच पर ध्यान दें। हमें हमारे विचार ही बनाते हैं, इसलिए शब्दों पर नहीं सोच पर ध्यान दें। विचार हमेशा जिंदा रहते हैं। शब्द आपके मर जाएंगे लेकिन आपका विचार ता उम्र जिंदा रहेगा, ता जीवन जिंदा रहेगा। जो एक कहते हुए कभी संकोच नहीं किया, अंग्रेजों के गुलाम हुए भारत में पैदा होने वाले Swami Vivekanand ने एक कहने में थोड़ी सी भी शर्म महसूस नहीं की, थोड़ी सी भी। आज तो हमारे यहाँ लोग ऐसे ऐसे चीज़ें करते हैं, लगता है कि मतलब कि हिंदू धर्म पैदा कैसे हो गए। इन्होंने कहा कि हिंदू धर्म कोई धर्म नहीं, एक सभ्यता है, संस्कृति है, परंपरा है और गर्व से कहो कि हम हिंदू हैं, हमें हिंदू होने पर अभिमान है, हमें हिंदू होने पर घमंड है। ठीक है, हम भारतवासी हैं और हम भारत के संविधान की रक्षा करते हुए भारत के सभी धर्मों को हम मानते हैं, हम धर्मनिरपेक्ष हैं, लेकिन ये बात सच है कि हम हिंदू होने पर गर्व महसूस करते हैं, हिंदू होने पर अभिमान होता है। किसी की निंदा ना करें, किसी की निंदा ना करें। अगर आप मदद के लिए हाथ बढ़ा सकते हैं तो जरूर बढ़ाइए, अगर नहीं बढ़ा सकते तो अपने हाथ जोड़िए, अपने भाइयों को आशीर्वाद दीजिए और उन्हें उनके मार्ग पर जाने दीजिए। अगर आप किसी की निंदा, लेकिन निंदा मत करिए, कह रहा किसी की निंदा ना करें, अगर आप मदद के लिए हाथ बढ़ा सकते हैं तो जरूर बढ़ाइए, आगे बढ़िए और एक दूसरे की मदद करिए। लेकिन अगर आप उसके सक्षम नहीं हैं, आप नहीं कर पाते हैं, नहीं बढ़ा सकते, तो हाथ जोड़िए और अपने भाइयों को आशीर्वाद दीजिए और उन्हें अपने पथ पर अग्रसर होने दीजिए जिस पथ पे वो आगे बढ़ रहे हैं। ये विचार हैं Swami Vivekanand जी के। आगे बढ़ते हैं, युवाओं के प्रेरणा स्रोत हैं और सबसे ज़्यादा फेमस, सबसे ज़्यादा मशहूर लाइन जिसे हर एक युवा अपने घरों में, अपने कमरे में, अपने स्टडी रूम में चिपकाता है, लगाता है, वो है उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। तो सभी मित्रों को मैं बताता हूँ, कई बार मैंने कहा है, अपने क्लासों में कहा है कि आप सभी शक्तियाँ आपके हाथों में हैं। आप दुनिया में वो सब कुछ कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं और आप वह भी सोच सकते हैं जो आज तक आपने नहीं सोचा है। तो आज उठें आप और अपने जीवन को एक सही दिशा की तरफ अग्रसर करें और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए उन्मुख हो जाएं और अपना कार्य करते रहें। तो फिर से एक बार राष्ट्रीय युवा दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी मित्रों को। और यहाँ से आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जब तक आप खुद पर विश्वास नहीं करते, जब तक आप खुद पर विश्वास नहीं करते तब तक आप भगवान पर भी विश्वास नहीं करते। तो प्यारे मित्रों, आप सभी लोगों की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ आप सबको बहुत सारी बधाइयाँ। और हम चाहते हैं कि आज अपने जीवन के लक्ष्य का निर्धारण करते हुए आप अपने पथ पर अग्रसर हो जाएं और ऊर्जा के ओत-प्रोत के साथ अपने लक्ष्य को जल्द से जल्द प्राप्त करें। इसी के साथ हम आपसे विदा लेंगे। फिर मिलते हैं किसी क्लास में, किसी वीडियो में, किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।